200 Sq. Yd का super luxurious fully furnished villa in Omaxe phase 3 New Chandigarh. Hey everyone, welcome back to our channel Tricity Property Guru. मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त एंकर तरन्नुम। तो कुछ इस तरीके का एलिवेशन रहने वाला है हमारे आज के 200 Sq. Yd Villa का। Have some glimpse.
VD.
So guys, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, it is OMAXE phase 3 of New Chandigarh. काफ़ी डेवलप्ड सोसाइटी है। I am sure OMAXE का नाम आपने सुन रखा होगा, uh, काफ़ी जाना माना नाम है रियल एस्टेट इंडस्ट्री के अंदर, जो कि uh, बहुत सारी अम्यूनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं आपको सोसाइटी के अंदर। क्लब हाउस प्रोवाइडेड है, uh, आपके जो सोसाइटी है वो फुल ऑफ ग्रीनरी रहेगी। आपके रोड, आप देखिए विला के सामने वाला जो आपका रोड है वो कितना वाइड आपको यहाँ पे मिलने वाला है। एंड अगर आसपास भी देखेंगे तो बहुत सारे विलाज यहाँ पे ऑलरेडी बन भी चुके हैं एंड लोग यहाँ पे रहना भी शुरू कर चुके हैं। सो आइए अब शुरू करते हैं हमारे आज के इस विला का टूर, जिसका कुछ इस तरीके का एलिवेशन रहने वाला है। अगर मैं कलर कॉम्बिनेशन की बात करूंगी, आप इसमें ग्रे देख सकते हैं, ब्राउन देख सकते हैं, ब्लैक देख सकते हैं, लाइक मल्टी कलर्स आपका इसमें यूज़ किया गया है। पूरा डार्क थीम आ जाएगा ये पूरा घर का जो आपके आउटर एलिवेशन में यूज़ किया गया है। विला के बाहर की बात करेंगे तो यहाँ पे फर्स्टली आपको काफ़ी अच्छा एक छोटा सा गार्डन मिल जाता है, ग्रीन स्पेस मिल जाता है जिसको आप मेंटेन कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे लगा सकते हैं। एंड then इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा हमारा मेन एंट्री गेट, जो आपका स्लाइडिंग गेट रहने वाला है।
अंदर काफ़ी सारा स्पेस है गाइज, तो इनकेस आप पार्किंग वगैरह करना चाहते हैं तो एक गाड़ी की पार्किंग यहाँ हो सकती है, एक आप यहाँ पार्क कर सकते हैं, दो गाड़ियाँ अंदर आपकी इजीली पार्क हो जाएंगी। एंड अगर बाहर के स्पेस की बात करूँगी तो ये भी आपको काफ़ी ह्यूज मिल रहा है, जैसे प्लांट्स वगैरह आप देख सकते हैं, आप भी कुछ इस तरीके से इसको मेंटेन कर सकते हैं। अगर इस साइड हम देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा ओपन स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे टैप्स वगैरह भी प्रोवाइडेड हैं, इनकेस आप गार्डनिंग वगैरह करते हैं तो आप यहाँ से वाटरिंग कर सकते हैं अपने प्लांट्स के लिए। एंड, uh, बाहर के एलिवेशन की अगर मैं बात करूँगी तो इसमें जो आपका ये वर्क यूज़ किया गया है, ये आ, आपकी टाइल्स आ जाएंगी, जो आप यहाँ पे ग्रे देख सकते हैं। देन ये आपका काइंड ऑफ, uh, ब्लैकिश ग्रे आ जाएगा। uh, इस साइड भी आप देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा डेकोरेशन, uh, किया है विला का, काफ़ी अच्छा एलिवेशन है, काफ़ी अच्छी चीज़ें ऐड करी हैं। uh, बात करेंगे एंट्री की तो जो हमारा मेन डोर आ जाएगा, वन सेकेंड, जो हमारा मेन डोर रहेगा वो आपका थ्री स्टेयर्स अप आ जाएगा आपके मेन स्लैब से, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। वुडन का डोर आ जाएगा विद मैट फिनिश, आप देख सकते हैं काफ़ी यूनिक, काफ़ी सोबर सा डोर है। आइए चलते हैं अंदर। So this is our 200 square yards villa. ये पूरा गाइस आपको ऐसा ही मिलने वाला है जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ, फुली फर्निश्ड विला आपको मिलेगा। जैसे ही आप अंदर एंटर करेंगे इस साइड आ जाता है आपका dining space and your kitchen area. Then इस साइड आ जाता है हमारा ड्राइंग स्पेस, आपका लिविंग स्पेस एंड एक पाउडर रूम आपका यहाँ पे रहने वाला है। तो पहले हम ये एरियाज चेकआउट कर लेते हैं। सो, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सोफाज ऑलरेडी लगे हुए हैं, चेयर्स देख सकते हैं, टेबल देख सकते हैं। तो ये भी एक लिविंग स्पेस बन जाता है आप घर, आपके घर का, जहाँ पे आपका simply seven to eight sitting easily हो सकती है। Then coming to this side again यहाँ पे आ जाता है आपका ड्राइंग एरिया, जहाँ पे अगेन हमारे पास eight to ten sitting easily हो सकती है। सेंटर में आपका टेबल है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। आ, सामने आपका पूरा एलईडी पैनल आ जाएगा जिसमें आप ये डिफरेंट काइंड ऑफ वर्क देख सकते हैं। ये आपका काफ़ी अच्छा डिज़ाइन यहाँ पे यूज़ किया है इन्होंने। अगर हम ऊपर बात करेंगे तो आपका जो फॉल सीलिंग है वो भी काफ़ी ब्यूटीफुल है। दूसरी एक और इम्पॉर्टेंट बात कि पूरे घर में जो आपका एसी है वो आपका सेंट्रलाइज रहने वाला है। पूरे ही घर में, चाहे आपके रूम्स हो, चाहे आपका किचन है, चाहे आपकी ड्राइंग डाइनिंग है, सब जगह आपका सेंट्रलाइज एसी रहेगा। Then coming to this side, यहाँ पे आ जाएगा आपके लिए एक पूजा स्पेस जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्पेस बनाया है, बिल्कुल डेडिकेटेड स्पेस आपके पूजा घर के लिए। देन ये आ जाएगा हमारा डाइनिंग स्पेस यहाँ पे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एट सीटिंग यहाँ पे इन्होंने ऐड करके रखी है, काफ़ी अच्छा टेबल भी है, एज इट इज़ रहेगा। अगर आप इसको बढ़ाना चाहते हैं, किसी और तरीके से टेबल लगाना चाहते हैं तो भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि डाइनिंग एरिया में काफ़ी ह्यूज स्पेस आपको मिल रहा है। कमिंग टू दिस साइड, यहाँ पे आपकी क्रॉकरी के लिए स्पेस आ जाता है।
जिसमें आप अपना क्रॉकरी स्टोर कर सकते हैं। स्टोरेज के लिए काफ़ी अच्छा स्पेस है जो आप लगा सकते हैं यहाँ पे। पीछे का ये जो वॉल का डिज़ाइन है, अगर हम अपने डाइनिंग एरिया को लेके सोचें तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है ये भी। Then coming to this side, यहाँ पे आ जाता है हमारा किचन, जिसमें स्टार्टिंग में ही सबसे पहले आपका ब्रेकफास्ट टेबल आ जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देन इस साइड आ जाएगा हमारा कुकिंग काउंटर, जहाँ पे आपका हॉब, आपका चिमनी ऑलरेडी यहाँ पे लगा हुआ है, एज इट इज़ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये आ जाएंगे आपके cabinets. Then guys second thing कि घर में जो है, जो आपका डोर है वहाँ पे आपको वीडियो कॉल का फीचर मिल जाएगा, जिसका टैब आपका यहाँ पे लगा हुआ है। तो सिक्योरिटी वाइज भी आपका जो घर है वो पूरा सिक्योर आपको मिलने वाला है। देन इस साइड आ जाएगा आपका सिंक, यहाँ पे भी आप अपर कैबिनेट्स देख सकते हैं। ये जो आपका सामने वाला वॉल है इस पे पूरा टाइल का वर्क आ जाएगा। लोअर कैबिनेट्स की बात करेंगे तो ये आपके सॉफ्ट क्लोजर के साथ रहेंगे। डिफरेंट काइंड ऑफ कैबिनेट्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्पेस डिफरेंट डिफरेंट आ जाएगा। Then coming to this side, ये अनदर स्लैब आ जाता है आपके पास, यहाँ पे भी आपके कैबिनेट्स आ जाएंगे ऊपर, नीचे भी आपके कैबिनेट्स हैं of different sizes. And then इस साइड आ जाएगा आपके अप्लायंसेस के लिए स्पेस, जैसे कि आप देख सकते हैं, and your pantry section. Inbuilt fridge रहेगा आपका, पूरा आपका इनबिल्ट रेफ्रिजरेटर रहने वाला है। देन नीचे भी आप कैबिनेट्स देख सकते हैं, पेंट्री वगैरह आप अपना पूरा यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। सो, ये था हमारा किचन। किचन के साथ ही आपका जो बैकयार्ड है वो भी कनेक्टेड आ जाएगा। आइए। सो गाइज, इस बैकयार्ड को इन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से डेकोरेट किया है, इन चीज़ों को इग्नोर कर दीजिएगा। सो, देखिए आप काफ़ी अच्छा ब्यूटीफुल सिटिंग स्पेस यहाँ पे इन्होंने बना रखा है विद टेबल एंड चेयर्स। ये जो स्पेस है आपके मास्टर बेडरूम के साथ भी कनेक्टेड रहेगा, जो आपका ग्राउंड फ्लोर पे है। एक ही बेडरूम है आपका ग्राउंड फ्लोर पे। एंड स्पेस uh, अगर यहाँ पे देखेंगे वो भी आपका काफ़ी अच्छा है। एक और अच्छी चीज़, जो आपके डोर्स रहेंगे वो आपको यहाँ पे स्लाइडिंग डोर्स मिल रहे हैं विद ब्लर ग्लास। सो ये था हमारा ड्राइंग। उधर मैंने आपको लिविंग स्पेस, ड्राइंग स्पेस, आपका डाइनिंग, किचन, पूजा स्पेस भी दिखा दिया है। पाउडर रूम रहता है वो भी दिखा देती हूँ आपको। सो, ये आ जाएगा हमारा पाउडर रूम, जहाँ पे आपका सीट, बेसिन प्रोवाइडेड है, मिरर भी है आपका, टाइलिंग सारी आपकी ग्लॉसी टाइल्स आ जाएंगी एंड जो फ्लोरिंग है वो भी आपका एंटीस्किड रहेगा।
सो, इसी के साथ हमारे घर के जो आउटर पार्ट्स होते हैं वो कंप्लीट होते हैं। अब मैं आपको लेके चलूँगी रूम्स में। तो हमारा एक बेडरूम आ जाएगा फर्स्ट सॉरी ग्राउंड फ्लोर पे एंड तीन बेडरूम्स आपके फर्स्ट फ्लोर पे रहने वाले हैं। एंड उससे टॉप फ्लोर पे आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनाई गई हैं यहाँ पे, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी, पहले हम रूम्स चेक करेंगे। सो, ये आ जाएगा हमारा first bedroom with wooden flooring. काफ़ी अच्छा साइज है, बेड भी देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा बेड यहाँ पे आपको मिलने वाला है। uh, इस साइड अगर देखेंगे आप तो यहाँ पे चेयर्स आ जाएंगी दो। लाइक स्पेस देखिएगा इस रूम का कि इतना बड़ा रूम है आपका, बेड इतना बड़ा बेड लगाने के बाद भी आपके पास चेयर्स के लिए स्पेस बच जाता है। इस साइड स्टडी टेबल आ जाता है आपका विद दिस चेयर. यहाँ पे आ जाता है एलईडी पैनल, प्रॉपर बना हुआ है, बस आपको अपना एलईडी लाना है, लगाना है, एंटरटेनमेंट एंजॉय करना है। ये आपका बैकयार्ड है जो आपका किचन से कनेक्टेड था, इसके साथ भी कनेक्टेड रहेगा। देन यहाँ आ जाता है हमारा वॉशरूम। सो गाइज काफ़ी बड़ा वॉशरूम है आपका, बाथिंग सेक्शन अलग है विद दिस पार्टीशन, सीट आ जाएगा। इस साइड आ जाएंगे आपके cupboards with sliding door. Layout भी काफ़ी अच्छा है as you can see. So ये था हमारा washroom of our first bedroom. इसी के साथ हमारा जो ग्राउंड फ्लोर है उसका टूर कंप्लीट होता है। अब हम ऊपर चलेंगे। गाइस अगर यहाँ से देखोगे ना, ये वाला जो वॉल है आपका, ये कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। मतलब ये वाला जो एरिया है, ऊपर झूमर देख सकते हो आप, तो काफ़ी एलिगेंट ये लुक आ रहा है, क्योंकि फ्रंट से जब आप देखते हो तो यही एरिया आपको पहले दिखाई देता है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो आइए चलते हैं ऊपर। सीढ़ियों पे गाइज आपका कंप्लीट मार्बल का वर्क आ जाएगा, प्लस वुडन का वर्क आ जाएगा। यहाँ पे ये देख रहे हो आप, ये टफन ग्लास है आपका। वॉल काफ़ी सुंदर लग रही है। सो, कुछ इस तरीके का लुक रहेगा आपके फर्स्ट फ्लोर का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तीन बेडरूम्स आ जाएंगे। सो, यहाँ आ जाएगा हमारा सेकंड बेडरूम इस घर का। सो, स्पेस देख लीजिए, ग्रे बेड है आपका, ग्रे थीम आ जाएगा रूम का। सामने आपका एलईडी पैनल है जहाँ पे आप अपना एलईडी लगा सकते हैं, अपना स्क्रीन लगा सकते हैं। फॉल सीलिंग यहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। लाइटिंग आप छोटी छोटी बीच में देख सकते हैं। इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो अटैच रहेगा, जो आपका दूसरे रूम के साथ भी अटैच है, तो वो मैं आपको वहाँ से दिखाऊंगी। यहाँ आ जाएगा इसका वॉशरूम, अगेन काफ़ी स्पेशियस है।
मिरर है आपका, बेसिन है, seat, bathing section with partition आ जाएगा, जिसमें आपका पूरा बाथिंग पैनल आ जाएगा। सो, इधर आ जाएंगे कबर्ड, कुछ इस तरीके का लेआउट आ जाएगा। काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, आपके आउटफिट्स जितने भी होते हैं, आपके जितने भी स्टफ है वो इजीली आप इसमें स्टोर कर सकते हो। सो, ये था हमारा वॉशरूम। गाइस इस रूम में भी आपका जो फ्लोरिंग है वो सारा आपका वुडन फ्लोरिंग आ जाएगा। सो, ये था हमारा सेकंड बेडरूम। अब यहाँ है हमारा थर्ड बेडरूम। अगेन इसमें भी आपका वुडन फ्लोरिंग रहेगा। ये रूम आपका काफ़ी बड़ा है, बेड है आपका, देन साइड में स्पेस देख सकते हैं फॉर चेयर्स, स्टडी टेबल यहाँ पे आ जाएगा आपका। ये आपका पूरा एलईडी पैनल जो आप देख सकते हैं, इसमें जो आपका पैनलिंग हो रखा है ये आपका वेलवेट का पैनलिंग हो रखा है। इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो अटैच आ जाएगा। गाइज ये जो आपकी बालकनी है ये आपकी सेकंड बेडरूम के साथ भी कनेक्टेड रहेगी, जो मैंने आपको यहाँ से दिखाया था। सो, कुछ इस तरीके का स्पेस है बालकनी के अंदर। सो, ये थी हमारी बालकनी। अब इस साइड आ जाएंगे हमारे वॉशरूम, पूरा आपका कबर्ड एरिया वॉशरूम इसी साइड रहेगा। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले यहाँ पे कबर्ड्स आ जाएंगे, कुछ इस तरीके का लेआउट रहेगा। ऊपर भी स्पेस है कबर्ड में। देन यहाँ पे सीट आ जाएगा आपका, बाथिंग सेक्शन, ये बेसिन आ जाएगा आपका विद मिरर रहने वाला है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। नीचे वैनिटी भी है। सो, यहाँ पे ना गाइस एक हिडन स्पेस भी है जो मैं आपको दिखा देती हूँ। सो, कुछ इस तरीके का स्पेस रहेगा जिसको आप एज अ स्टोरेज स्पेस भी यूज कर सकते हो या फिर अपनी चीजें छुपाने के लिए भी यूज कर सकते हो। So this was our third bedroom. अब चलते हैं हमारे फोर्थ बेडरूम में। सो, ये आ जाएगा हमारा फोर्थ बेडरूम। स्पेस यहाँ पे भी देख सकते हैं। This can be used as your guest bedroom. LED panel यहाँ पे आ जाएगा इसका पूरा। फॉल सीलिंग यहाँ पे भी देख सकते हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल छोटी छोटी सी लाइटें आ जाएंगी। देन वॉशरूम आ जाएगा। स्टार्टिंग में बेसन, आपका मिरर, देन सीट आ जाएगा, बाथिंग सेक्शन बिल्कुल डिफरेंट आ जाएगा, सेपरेट। यहाँ पे रहेंगे कबर्ड्स। कबर्ड्स का लेआउट भी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं। जैसे आपको पूरे सभी वॉशरूम्स में गाइस जो कबर्ड्स है ना उनका साइज काफ़ी अच्छा मिल रहा है। इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो अटैच रहेगा।
सो, ये आपके घर का फ्रंट बालकनी आ जाएगा जो आप देख सकते हैं। रेलिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है विद टफन ग्लास। यहाँ पे भी आप स्पेस देख सकते हो, प्लांट्स वगैरह लगा सकते हो, काफ़ी अच्छा स्पेस है। झूला वगैरह लगाना चाहते हो वो भी लगा सकते हो। घर का फ्रंट बालकनी आ जाएगा। एंड then यहाँ पे भी स्पेस है जहाँ पे आपका स्टडी टेबल ऑलरेडी इंस्टॉल्ड रहेगा, विंडो भी आ जाएगा, तो इस पर्पज से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। So this was our fourth bedroom. अब इसी में यहाँ पे एक सेपरेट एरिया भी आ जाएगा जहाँ पे आपका झूला लगा हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पे भी प्लांट्स वगैरह लगा रखे हैं, आप इनको मेंटेन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्पेस आपको यहाँ पे भी मिल रहा है। एक रिलैक्सिंग जैसी बिल्कुल अलग से स्पेस बैठने के लिए चाहिए होती है तो वो ये आपको मिल रही है। अगर गाइस हम इस पार्ट को भी देखेंगे ना तो ये भी काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। बीच में आप देखेंगे आपका पैनलिंग आ जाएगा, जो आपका ब्राउन काइंड ऑफ पैनलिंग आ जाएगा, झूमर है आपका, तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है ये वाला एरिया भी। So guys that's it, room हमने देख लिए हैं, आपका ग्राउंड फ्लोर देख लिया है। अब हम चलेंगे ऊपर एंड आपको कुछ हिडन स्पेसेस इस घर के दिखाऊंगी। आइए। टन टन टन। सबसे पहले तो आ जाएगा आपका स्नूकर, जो आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। मुझे खेलना नहीं आता इतने अच्छे से। <laughs> हाँ, बट आप खेल सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ। एंड then आइए, यहाँ पे आपको मिल जाता है इन हाउस थिएटर गाइस, जहाँ पे सामने स्क्रीन लगी हुई है। जब भी आपके पास टाइम हो अपने फ्रेंड्स को घर बुला के आप फ्लेक्स भी कर सकते हैं <laughs> एंड एंजॉय कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। कोई भी मूवी हो गई, कोई भी आप अगर सिटिंग की बात करेंगे तो इजीली यहाँ पे टेन टू ट्वेल्व सिटिंग हो जाएगी। पूरा साउंड प्रूफ एरिया है, मज़ा आ जाएगा जब भी मूवी देखोगे यहाँ पे। सो, ये था हमारा कुछ हिडन स्पेस। यहाँ पे पाउडर वॉशरूम आ जाएगा जो आप देख सकते हैं। अ, सीट है आपका, देन बेसिंग आ जाएगा, मिरर, एंड देन इसके बाद एक ओपन स्पेस भी मिल जाता है आपको। सो, ये आ जाएगा हमारा टेरेस। जब भी आपको हवा खाने का दिल करे, जब भी आपको बाहर घूमने का दिल करे, आप यहाँ पे आ सकते हैं, बैठ सकते हैं। सर्दियाँ हैं, धूप सेक सकते हैं और काफ़ी अच्छा स्पेस है आपका यहाँ पे भी। कुछ, अ, नाइट पार्टीज़ वगैरह करना चाहते हैं, बाहर आपको करनी है तो उस तरीके से भी इस स्पेस को आप यूटिलाइज कर सकते हैं।
सो, ये था गाइज हमारा आज का ये विला बना हुआ है 200 Sq Yd के अंदर, इतना बड़ा विला है। मैं घूमते घूमते थक गई, सांस चढ़ रही है मेरी। हाँ, तो आपको ये विला कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। काफ़ी ब्यूटीफुल विला है गाइस, लोकेशन भी काफ़ी अच्छी है। New Chandigarh, आपको पता ही है New Chandigarh कितना जल्दी जल्दी डेवलप कर रहा है, प्रॉपर्टीज़ के रेट भी काफ़ी जल्दी बढ़ रहे हैं यहाँ पे। एंड आने वाले टाइम में ये एरिया बहुत ज़्यादा सुंदर, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होने वाला है। सोसाइटी की अगर बात करेंगे, OMAXE में आपको ये विला मिल रहा है जिसके साथ आपको मल्टीपल अम्यूनिटीज़ मिल रही हैं। ग्रीन पार्क्स हो गए आपके, क्लब हाउस हो गया जिसमें आपको जिम्नाजियम, आपके पार्टी हॉल्स, इंडोर गेम्स, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली हैं। सो, आप देखिए ये विला एंड हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। कोई भी आपकी क्वेरी है इसको लेके आपकी स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, हमें आप कॉल कर सकते हैं। मैं चलती हूँ एंड आपके लिए कोई और सुंदर सा घर ढूंढती हूँ एंड नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी। Till then tata, bye bye, take care.